Yes people, good morning, good afternoon, good evening to all of you. कैसे हैं सब लोग? होप सो आप सब लोग बहुत बढ़िया रहेंगे। मैं बता दूं मैं भी बहुत अच्छा हूं। So guys all prepare for the November 2024 exam. सबका तैयारी अच्छा चल रहा होगा। एंड सर अभी तो हमारा रिवीजन चल रहा है और रिवीजन में भी सर पहला रिवीजन तो ऑलरेडी हो चुका है, अब दूसरा रिवीजन चल रहा है। तो सर दूसरे रिवीजन में हमको क्या क्या पढ़ना चाहिए, कौन सी चीज़ों पे ज़्यादा ध्यान देना चाहिए, तो उसके बारे में आज मैं आपको बताने वाला हूं। तो जैसे सबसे पहले सब बहुत सारे लोग बोल रहे थे सर आप बता दो ना हमको केस लॉज कौन कौन से प्रिपेयर करने हैं, बिकॉज आप अगर देखोगे अपने मॉड्यूल में, अपनी कॉम्पैक्ट में, आईसीआई के मॉड्यूल में, तो वहां पे आप देखोगे तो केस लॉज है वो बहुत ज्यादा है, मीन्स अप्रोक्स 120 के प्लस केस लॉज रहेंगे। तो क्या सब केस लॉज हमको याद रखने हैं सर, सबके नाम हमको याद रखने हैं? आंसर इज नो। गाइस मैंने यहाँ पे आपको शॉर्टलिस्ट करके कुछ ऐसे केस लॉज दे रखे हैं जिनके नाम आप याद रखिए, क्योंकि एग्जाम में देखो केस लॉ का क्वेश्चन आएगा, आंसर इज बिल्कुल आएगा। एंड मैं बता दूं एग्जाम में 12 मार्क्स बहुत बार 8 मार्क्स है, 12 मार्क्स है, उतना केस लॉ का क्वेश्चन आता है और वो क्वेश्चन में आपको केस लॉ से रिलेटेड चीजें लिखनी पड़ती है। तो सर हम कौन कौन से केस लॉज करके जाए, तो मैं आपको बताऊं यहाँ पे मैंने 27 का लिस्ट दे रखा है। ये 27 केस लॉज अगर आप कर लेते हैं तो आपका काम बन जाएगा, बिल्कुल स्ट्रेस लेने की जरूरत नहीं है। ये 27 केस लॉज में मैंने यहाँ पे रेफरेंस भी दे रखा है कि आप देखेंगे कि कॉम्पैक्ट में कौन से टॉपिक में मैंने दे रखा है। जैसे पहले दो केस लॉ आईसीडीएस है and national cooperative development bank, ये मैंने आपको पीजीबीपी में दे रखा है। उसके बाद रंजन पाई जो बायबैक वाला I think case law, bonus share वाला केस लॉ है, वो मैंने आईएफओएस में दे रखा है। तो यहाँ पे मैंने केस लॉ के साथ में रेफरेंस भी दे रखा है कि कॉम्पैक्ट में आपको कहाँ पे मिलेगा। लेकिन सर कुछ केस लॉज ऐसे हैं जो न्यू केस लॉज है, जैसे 20 से लेके एंड 27 तक के केस लॉज है, वो आपके न्यू केस लॉज है। और स्पेशली आप अगर देखोगे ये बीडीआर फिनवेस्ट है, भारती सेलुलर है, गोडैडी है, ये एकदम नए वाले केस लॉ है जो अभी आए हैं। और आप, आपके लिए मैंने एक वीडियो भी बनाया था जो यूट्यूब पे आपको मिल जाएगा। तो इस वीडियो के पहले अगर आप वीडियो देखेंगे तो उस वीडियो में आपको लेटेस्ट केस लॉ से रिलेटेड एक्सप्लेनेशन वाला वीडियो मिल जाएगा। और ये केस लॉज कहाँ पे मिलेंगे, तो देखो अगर आपके पास न्यू कॉम्पैक्ट रहेगी तो उस न्यू कॉम्पैक्ट में महाले आनंद फिल्टर के बीडी शुगर सिकंदराबाद ये ऑलरेडी दे रखा है। लास्ट अगर आप देखोगे लास्ट वाले टॉपिक में दे रखा है। बट अगर आपके पास आपने जब बैच लिया था स्टार्टिंग में उस टाइम पे ये केस लॉज नहीं थे, आपके पास वो वाला बुक है तो भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं। ये सब मैंने दे रखे हैं, कहाँ पे कॉम्पैक्ट का एडेंडम दे रखा है ऑन द बीबी वर्चुअल्स डॉट कॉम, वहां पे जाएंगे और फ्री रिसोर्सेज में जाएंगे तो आपको इस केस लॉ से रिलेटेड एक्सप्लेनेशन भी वहां पे मिल जाएगा। एक बात बताऊं, देखो आपके जो 19 तक केस लॉज है ना उसमें से आने के चांसेस है, वो आने के चांसेस है, लेकिन यहां से आप देखोगे ना 20 से लेके 27 तक ये जो केस लॉज है ना इसमें से आपको 101% दो केस लॉज मिलने ही वाले हैं। मिनिमम 1 से लेके 2 केस लॉज आपको यहाँ पे ये 7-8 केस लॉज है उसमें से मिलने वाला है। तो भाई साहब ये वाला तो एकदम बहुत अच्छे से करके जाना है जिससे कि अपने को एग्जाम में अच्छा स्कोर हो पाए। उसके साथ साथ में गाइस अगर ये केस लॉज का है जो आपका लाइक जो डिस्कशन था वो कंप्लीट होता है, केस लॉ के बाद में आपको कंपाइलर से कौन से क्वेश्चन देखने चाहिए। तो अगर आपके पास कंपाइलर है आइदर मई या नवंबर 2024 एग्जाम वाला, तो मई नवंबर 2024 का मोर और लेस कंपाइलर सेम ही है।
सेम ही क्यों है? बिकॉज दोनों के लिए फाइनेंस एक्ट 2023 इज एप्लीकेबल, तो कंपाइलर आपका सेम रहेगा। तो जो आपका मई नवंबर 2024 का कंपाइलर है उसमें टॉपिक में कौन-कौन से क्वेश्चंस आपको देखने चाहिए प्रायोरिटी बेसिस पे, तो यहां पे मैंने प्रायोरिटी क्वेश्चन दे रखे कंपाइलर से कि एटलीस्ट आप इतना करके जाओगे आपका काम बन जाएगा। एटलीस्ट आप इतना करके जाओगे तो आपका काम है वो बन जाएगा। जैसे पहला टॉपिक है जिसमें आपको अल्टरनेटिव टैक्सेशन रिजीम है, उसमें क्वेश्चन नंबर 3 है, 4 है, 7 है, वो आप कर लीजिए। उसके बाद कैपिटल गेन में ये वाले क्वेश्चन कर सकते हैं, इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में ये, पीजीबीपी में आपको मैंने यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस दे रखे हैं, उसके बाद में आपको मास्टर क्वेश्चन दे रखा है कि अगर मास्टर क्वेश्चन कर लिया, वो मास्टर क्वेश्चन वो वाला है जिसमें आपको 42 एडजस्टमेंट है और एग्जाम में आप देखोगे 60-70% एडजस्टमेंट आपको as it is master question से मिल जाएंगे। हो सकता है 2-3 एडजस्टमेंट आपको अलग मिले, बट मोस्ट ऑफ आपको वहां से मिल जाएगा। तो ये जो है आपको टॉपिक का लिस्ट दे रखा है जहां पे आपको कंपाइलर से क्वेश्चंस देखने चाहिए और ये, ये क्वेश्चंस आप देखोगे आपका काम बन जाएगा। उसके बाद में गाइस है ना, हमेशा आप ध्यान रखना आपको वेटेज वाइज प्रिपरेशन करनी है। तो जब भी आप प्रिपरेशन कर रहे हो ना, तो देखो अभी आप जब प्रिपरेशन कर रहे हो तो आपको वेटेज वाइज टॉपिक देखनी चाहिए कि कौन से टॉपिक से कितना कवर होने वाला है। तो आपको पता है कि आपका 20 से 23% एंड 20 टू 22% अगर मैं इन दोनों को मर्ज कर लेता हूं, so it's comes to approx 45% जो है वो 45% आपका कंप्यूटेशन वाला पार्ट आने वाला है। 45% आपका कंप्यूटेशन पार्ट मींस आप पीजीबीपी ढंग से कर लीजिए, कैपिटल गेन करिए, IFOS, clubbing set of carry forward से सिर्फ क्वेश्चन देख के जाइए। डिडक्शन जो है वो डिडक्शन में कुछ डिडक्शन आप कर लीजिए करके, ठीक है। कुछ डिडक्शन जैसे eighty double J double A है वो आपको करना चाहिए, एटी क्यू क्यू बी करना चाहिए, एटी आर आर बी करना चाहिए, एटी सी के डिडक्शन को ऊपर ऊपर से देख लो, एटी सी है, एटी डी के डिडक्शन को आप ऊपर ऊपर से देख लो, इतना आप डिडक्शन में करके जाइए और क्वेश्चन कर लीजिए। उसके बाद तुम्हारा अल्टरनेटिव टैक्सेशन रिजीम है, मैट एएमटी एसईजेड है। उसके बाद में taxation of charitable religious trust बिल्कुल करके जाना है, बहुत अच्छे से करके जाना है। पॉलिटिकल पार्टी इलेक्टोरल ट्रस्ट तो 10 मिनट में हो जाएगा। उसके बाद business trust, securitisation trust, investment fund and GAR, VDA and equalisation levy. अब एक बात समझना, ये जो है ना ये आपका कंप्यूटेशन पार्ट में बोल सकता हूं और कंप्यूटेशन पार्ट आपका 45% कवरेज करेगा। तो 45% कवरेज करेगा मींस बहुत बड़ा कवरेज है भाई ये। 45% अगर ये कवरेज करता है तो बहुत बड़ा कवरेज है, यही आपको पास करा सकता है। तो अगर आपका प्रैक्टिकल बहुत स्ट्रांग है, अगर कंप्यूटेशन आपका बहुत स्ट्रांग है, तो फर्स्ट प्रायोरिटी पे आप ये कंप्यूटेशन वाला पार्ट कंप्लीट करिए। उसके बाद में आप एक काम करिए, सीधा इंटरनेशनल टैक्सेशन पे जाइए और इंटरनेशनल टैक्सेशन आपको अप्रोक्स 32% मार्क्स है वो देके जाएगा। 32% मार्क्स है वो आपको इंटरनेशनल टैक्सेशन देके जाएगा। और इंटरनेशनल टैक्सेशन में भी basically you have to do the transfer pricing अच्छे से कर लीजिए आप। उसके बाद एनआर टैक्सेशन कर लीजिए। अब एनआर टैक्सेशन में मैंने बहुत एग्जॉस्टिव दे रखा है एनआर टैक्सेशन, उसमें से आप क्वेश्चंस जो है ना, क्वेश्चंस पे ज्यादा फोकस करिए। तो एनआर टैक्सेशन है, ट्रांसफर प्राइसिंग है, डीटी डबल ए है और एडवांस रूलिंग है, ये करिए। उसके बाद ये एमटीसी और बैप्स और application and interpretation of tax treaty है, इसके सिर्फ आप क्वेश्चन करके जाओगे तो भी चलेगा।
मीन्स ये जो लास्ट वाले तीन टॉपिक है ना, इसके सिर्फ क्वेश्चन देख लो बहुत है, बट जो ऊपर वाले आपके चार टॉपिक है उसके क्वेश्चन भी करने चाहिए, एज वेल एज आपको कॉन्सेप्ट भी पढ़ के जाना चाहिए। और ये आपके एग्जाम में 32% का वेटेज रखता है, 32% है वो कवरेज करता है, तो बहुत बड़ा कवरेज है। सेकंड प्रायोरिटी पे आपका ये होना चाहिए। अब देखो थर्ड प्रायोरिटी जब आती है, दैट इज द 20 टू 30% वाला जो सिलेबस है, इसमें आप ध्यान रखना, मैं आपको कुछ चीजें बता रहा हूं उस पर नोटिस करना। सबसे पहले टीडीएस एंड टीसीएस को आप बहुत स्ट्रांगली करिए, बहुत स्ट्रांगली आप टीडीएस एंड टीसीएस को करिए, because TDS and TCS is going to cover approx 8 to 10 marks in your examination. 8 to 10 marks तो आपको टीडीएस टीसीएस से मिल जाएगा। उसके बाद आप एक काम करिए, ब्लैक मनी वाला जो टॉपिक है, ब्लैक मनी वाला टॉपिक ये आपके एग्जाम में 4 टू 5 मार्क्स देके जाएगा। 4 टू 5 मार्क्स आपको ब्लैक मनी से क्वेश्चन मिलेगा करके, ठीक है। उसके बाद में आप देखोगे कि जो तुम्हारा टैक्स ऑडिट वाला टॉपिक है वहां से आपको 4 मार्क का क्वेश्चन मिलेगा। And black money and tax audit में जो क्वेश्चन दे रखे हैं ना कंपाइलर में, वो कर लो सब। जो कंपाइलर में क्वेश्चन दे रखे हैं वो करोगे, आपका काम बन जाएगा। तो भाई साहब आप एक काम करिए, ब्लैक मनी से आप क्वेश्चन करिए, एक बार आप रीड कर लीजिए ब्लैक मनी का, तो आपको रिवीजन लेक्चर भी मिल जाएगा, यूट्यूब पे ढूंढना just black money revision by BB sir करके, ठीक है, तो आपको मिल जाएगा, बहुत पुराना मिलेगा बट मिल जाएगा आपको, उसमें कोई चेंज है नहीं। तो ब्लैक मनी का रिवीजन लेक्चर भी आपको मिल जाएगा। एंड उसके बाद पेनल्टी, पेनल्टी जो है ना, देखो पेनल्टी में ज्यादा दिमाग नहीं खपाने का। पेनल्टी में आपको जो 270 ए का पेनल्टी है, अंडर रिपोर्टिंग मिस रिपोर्टिंग वाला पेनल्टी, वो करके जाने का। उसके बाद में जो एसएफटी लेट फाइल होता है उसका जो पेनल्टी है वो five five hundred and one thousand वाला, वो आपको ढंग से करके जाने का। तो उसमें क्या है ना, दो तीन पेनल्टी आप अगर देख के जाओगे आपका काम बन जाएगा। उसके बाद में देखो लास्ट प्रायोरिटी पे फिर आप रखिए असेसमेंट प्रोसीजर। अब assessment procedure is a theoretical topic, assessment procedure and appeal जो है and revision and dispute resolution and miscellaneous provision. क्या इससे एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे? बिल्कुल एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे। एग्जाम में कितने के क्वेश्चन आ सकते हैं? 6 से लेके 8 मार्क्स तक के क्वेश्चन आ सकते हैं आपको, और 8 मार्क्स तक के क्वेश्चन आ सकते हैं। अब इसमें कैसा है ना, असेसमेंट प्रोसीजर में ज्यादा दिमाग मत लगाना, ज्यादा दिमाग मत, पहले तो आप रिटर्न फाइलिंग वाला अच्छे से कर लीजिए, और रिटर्न फाइलिंग में जैसे रिटर्न किसको फाइल करना है एंड ऑल, उससे रिलेटेड एमसीक्यू बैठ सकता है करके, जिसका इलेक्ट्रिसिटी बिल 1 लाख से ज्यादा है तो रिटर्न फाइल करना पड़ेगा एंड ऑल, वो आपको देख के जाने का। उसके बाद जो अपडेटेड रिटर्न वाला कॉन्सेप्ट है, अपडेटेड रिटर्न वाला है, वो आपको अच्छे से करके जाने का करके, ठीक है। एंड अपडेटेड रिटर्न के बाद में जो है वो आपके असेसमेंट प्रोसीजर में जो 147 148 वाला है उसको आपको अच्छे से करके जाने का। बाकी सब चीजें आप एक बार ऊपर ऊपर से गो थ्रू करोगे तो भी चलेगा। एंड अपील एंड रिवीजन में एक बात बताऊं, अगर आप क्वेश्चन कर लेते हैं ना तो काम बन जाएगा। अगर आप क्वेश्चन कर लेते हैं, देखो सिमिलर क्वेश्चन आएगा तो आप एग्जाम में कर लोगे। और एक बात समझना, बहुत बार ऐसा करते हैं बच्चे के जो असेसमेंट वाला जिसमें आता है उसको ऑप्शन में छोड़ के आ जाते हैं। तो देखो टाइम परमिट करता है तो आपको प्रिपेयर करना चाहिए, जैसा मैंने बोला वैसे आप प्रिपेयर करिए करके, ठीक है। असेसमेंट प्रोसीजर रिटर्न फाइलिंग में जो कुछ कॉन्सेप्ट है वो पढ़ के जाइए एंड उसके बाद में जो है वो आप क्वेश्चन कर लीजिए, ये आपका टारगेट होना चाहिए। तो देखो मैंने आपको क्या बोला, जो मस्ट डू टॉपिक है वो आपके फर्स्ट वाले आ गए।
That is the must do topic, आपको 45% यही से कवर कर लेगा। सेकेंड नंबर पे आप इंटरनेशनल टैक्सेशन में जाइए और थर्ड नंबर जब आप इसमें कर रहे हैं तो इसमें फर्स्ट प्रायोरिटी आपका टीडीएस टीसीएस होना चाहिए, फिर आपका ब्लैक मनी एक्ट होना चाहिए, फिर आपका टैक्स ऑडिट होना चाहिए करके, ठीक है, क्योंकि उसमें से आएगा ही आएगा शॉर्ट शॉर्ट ब्लैक मनी से क्वेश्चन आने वाला है, फोर टू फाइव मार्क्स का क्वेश्चन आपको मिलेगा और सिमिलर क्वेश्चन एग्जाम में मिलने वाला है। तो भाई साहब वो आपको अच्छे से करके जाना है। और उसके बाद में फिर आप प्रायोरिटी पे लीजिए, असेसमेंट प्रोसीजर है, अपील्स एंड रिवीजन है, डिस्प्यूट रेजोल्यूशन एंड ऑल करके, ठीक है। नाउ गाइस उसके साथ में मैंने आपको इस बार सुपर 25 क्वेश्चंस और दिए हैं। सुपर 25 क्वेश्चन में मतलब यहाँ पे 25 ऐसे क्वेश्चन है जो मेरे को लगते हैं कि बहुत अच्छे क्वेश्चन है, अगर आप करोगे तो आपको आपकी प्रैक्टिस समझ में आ जाएगी कि आपने कितना अच्छे से रिवाइज किया है, क्या किया है। तो ये 25 क्वेश्चन में से आप देखोगे 18 क्वेश्चन वही वाले हैं जो मैंने मई 2024 के लिए भी दिए थे, बट आपको करना है। ये 25 क्वेश्चन में फर्स्ट क्वेश्चन तो मास्टर क्वेश्चन है जो पीजीबीपी वाला है, टोटल इनकम का, वो आपको मैंने मॉड्यूल में भी दे रखा है, आपके बुक में भी दे रखा है, सब जगह दे रखा है, तो वही वाला क्वेश्चन है, रिपीटेड क्वेश्चन है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर टू है, क्वेश्चन नंबर थ्री है, वो भी आपका रिपीटेड क्वेश्चन है जिसमें one one five B double A B A B को कवर किया है। इसमें मैंने जो ट्रस्ट का क्वेश्चन है ना वो आप जरूर देख के जाइएगा। जो ट्रस्ट का क्वेश्चन है, चैरिटेबल रिलीजियस ट्रस्ट का क्वेश्चन है, वो आप अच्छे से देख के जाइए और उसमें बहुत सारे पॉइंट्स है जो मैंने कवर किए हैं। और ध्यान रखना क्योंकि वहां पे वन वन फाइव बीएसी लेते हो तो स्लैब रेट, क्योंकि अभी one one five BAC individual, H U F, AOP, BOI, artificial juridical person सबके लिए लगता है, तो उसमें जब वन वन फाइव बीएसी लेते हैं तो स्लैब रेट क्या रहता है, कैसे रहता है, कैसे टैक्स कैलकुलेट करते हैं, तो उसके अकॉर्डिंगली वो क्वेश्चन है, तो वो आप जरूर देख के जाइएगा करके, ठीक है। चलिए, तो मैंने आपको यहाँ पे जो है वो बहुत सारी चीजें बताई। तो ये आपको पीडीएफ कहाँ पे मिलेगा? This PDF is available on our website also, that is bbvirtuals.com के फ्री रिसोर्सेज में जाओगे वहां मिलेगा, एज वेल एज मैंने इसको Telegram ग्रुप पे भी शेयर किया है, तो Telegram ग्रुप पे भी आपको मिल जाएगा। सो गाइस नाउ अभी लास्ट कुछ टाइम बचा है, दैट इज आई थिंक कितना बचा है अभी, तो अक्टूबर तो आ गया, नवंबर में एग्जाम है, तो only one month in your hand, like thirty thirty five days forty days आपके पास में है। Just utilize in the best way, आप बेस्ट वे पे यूटिलाइज कर दीजिए, जितना आपसे होता है आप अपना पूरा ट्राई कर लीजिए, हंड्रेड परसेंट दे दीजिए। बिकॉज मैं हमेशा बोलता हूँ give your hundred percent, ICAI will give you fifty percent and we need only fifty percent to crack the exam. So अपने को पचास परसेंट ही चाहिए क्रैक करने के लिए, और वो हम इस बार एग्जाम में ला लेंगे। एक और बात बता दूं, पेपर जो है वो कैसा भी रहे, रिजल्ट इस बार अच्छा रहेगा करके, ठीक है। So don't worry about that. इस बार का रिजल्ट है नवंबर का, वो काफ़ी अच्छा रहने वाला है, जैसा मुझे पता चल रहा है, मुझे ऐसा इंट्यूशन आ रहा है कि रिजल्ट अच्छा रहेगा। Don't worry about that. अब बस अपने एफर्ट मारते जाइए। अच्छा, एक और चीज़, जिन बच्चों ने हमसे मई नवंबर 2024 का क्लास लिया है उनके लिए मॉक टेस्ट पेपर नंबर वन जो है, एम टी पी वन जो आईसीआई का, वो हम चेक करके दे रहे हैं। तो आप लोग एक काम करिए कि मॉक टेस्ट पेपर नंबर वन लिख के और आपकी ड्राइव पे अपलोड कर लीजिए। ये कहाँ पे मिलेगा लिंक? तो लिंक मिलेगा जहां से आपने लेक्चर खरीदा था, उसका आपके पास में एक ड्राइव है और वो ड्राइव में ही हमने एक फोल्डर बना रखा है मॉक टेस्ट पेपर चेकिंग करके, उसमें एक लिंक दे रखा है, उस लिंक पे आप अपना पेपर सबमिट कर लीजिए। सेवन एट डेज में हम उसको चेक करके आपको दे देंगे, हम हमारी टीम है वो चेक करके आपको दे देगी करके, ठीक है। चलिए, उसके बाद एक और चीज ध्यान रखना, गाइस एक है ना, आपको पता रहेगा, तो हम लोग पढ़ते थे तो क्वेश्चन ही आता सर कंपनीज के लिए टैक्स रेट क्या है। तो कंपनीज के लिए टैक्स रेट में मैंने क्या बताया था कि जो भी डोमेस्टिक कंपनी होती है वो डोमेस्टिक कंपनी के लिए टैक्स रेट नॉर्मली थर्टी परसेंट रहती है। लेकिन अगर डोमेस्टिक कंपनी का प्रीवियस ईयर 21-22 का टर्नओवर जो है वो अप टू 400 करोड़ है तो उस पर्टिकुलर केस में 25% रहती है। अब आपको याद रहेगा जब मैंने आपको ये पढ़ाया था ना, तो मैंने बोला था इंस्टीट्यूट है ना वो उस पॉइंट को लेकर डिस्प्यूट है कि अगर न्यू कंपनी है तो क्या होगा। If any company is a newly incorporated company तो उसमें क्या होगा, 25% लेना है या 30% लेना है। अब देखो इंस्टीट्यूट पहले एक एमसीक्यू दिया था, अगर आपको याद रहेगा साल भर पहले, उसमें उन्होंने 30% लिया था। लेकिन इस बार का मॉक टेस्ट पेपर का जो क्वेश्चन है उस मॉक टेस्ट पेपर के क्वेश्चन में उन्होंने 25% लिया है। तो सर हमको एग्जाम में क्या लेना है, तो मैं बता दूं आप 25% ले लो। तो एक न्यूली इनकॉर्पोरेटेड कंपनी अगर मान लो इसी प्रीवियस ईयर 23-24 में या 22-23 में अगर इनकॉर्पोरेट हुई है तो उसके लिए टैक्स रेट आप 25% ले लीजिए, बिकॉज वी अज्यूम दैट उस ईयर का टर्नओवर उसका 400 से कम है, वो कंपनी थी ही नहीं, बट उसका बेनिफिट उसको मिल जाएगा, तो आप 25% की रेट से टैक्स रेट ले लेंगे उस कंपनी के केस में करके, ठीक है। चलिए गाइस, सो ये छोटा सा आपके लिए क्लैरिफिकेशन था और बाकी आपके लिए ये वाला पीडीएफ है आपको मिल जाएगा। All the best for your examination, अच्छे से एग्जाम लिखिए। एंड मैं बता दूं जैसा भी पेपर आए अच्छा आएगा पेपर, बट जैसा भी आए आप अपना 100% दीजिए, कूल रहिए, काम रहिए और अच्छे से लिखिए, आराम से अच्छा रिजल्ट रहेगा, ठीक है। चलो all the best for your examination.